नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JKVP चैनल पर। आज का ये वीडियो में बीबीए फोर्थ सेमेस्टर का जो सब्जेक्ट है एफएम फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसके कुछ चैप्टर रह गए हैं, उनके ऊपर बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, जो कि आपको फोर्थ यूनिट में पूछने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत आसान भी होता है। देखिए प्रॉब्लम कैसा होता है, करना क्या है हमें। वैसे वर्किंग कैपिटल का मतलब आपको मैं समझा दूँ, वर्किंग कैपिटल के मायने है current asset minus current liability. तो किस तरीके का प्रॉब्लम रहेगा और उसे किस तरीके से सॉल्व करना है, चलिए मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ। तो इस टाइप का आपको प्रॉब्लम होने वाला है। A proforma cost sheet of a company provide the following particulars. Raw material 80 rupees, direct labor 30 rupees, overhead 60 rupee per unit, ये सब पर यूनिट है। तो टोटल कॉस्ट हुआ 170, प्रॉफिट है 30 और टोटल सेलिंग प्राइस है 200 rupees. Following further particulars are available. Raw materials are in stock on average for 1 month. जो रॉ मटेरियल है वो एक महीना हमारे यहाँ रहने वाला है प्रोडक्शन प्रोसेस में। और work in progress, work in progress यानी कि जो अभी भी अंडर प्रोसेस है, जो अभी भी प्रोडक्शन में चल रहा है, उसे कहते हैं। तो work in progress on an average for half a month, आधा महीना। फिर फिनिश गुड्स, ये सबका पीरियड देगा। Finish goods are in stock on average for 1 month, finish goods एक महीना। इसी तरीके से credit allowed by supplier is 1 month, credit allowed by customer is 2 month, lag in payment of wages 1.5 week, lag in payment of overhead expenses 1 month. फिर 1/4 output is sold against cash, आधा 1/4, हाँ 1/4 यानी कि 1/4। तो 1/4 जो स्टॉक है वो नगद बेचा गया है, तो डेटर 3/4 रहता, इसका मतलब। कैश इन हैंड है 25,000। You are required to prepare a statement showing the working capital needed to finance a level of activity 1,04,000 units. तो 1,04,000 यूनिट प्रोडक्शन है, उसके ऊपर प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाना है। You may assume that the production is carried out evenly throughout the year. Wages and overhead accrue similarly and a time period of 4 weeks is equivalent to 1 month. तो यहाँ पर प्रॉब्लम में मेंशन करा कि 4 हफ्ते इज इक्वल टू 1 महीना है, तो पूरा प्रॉब्लम हम हफ्तों में यानी कि वीक्स में कन्वर्ट करके करेंगे। तो किस तरीके से किया जाता है चलिए मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ। तो <clears throat> आपको करना यह है, एक स्टेटमेंट बनाइए, statement showing वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट। या फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि estimation of working capital requirement या statement showing working capital requirement. बहरहाल बॉक्स तैयार करना है आपको इस तरीके का। पर्टिकुलर्स, अमाउंट, अमाउंट। तो सबसे पहले लिखिए करंट एसेट्स और उसमें भी कैश बैलेंस। तो पहले से ही कैश बैलेंस हमारे यहाँ मौजूद है, कितना देखिएगा, 25,000। हाँ, अब हमें लिखना है raw material. Raw material one lakh <coughs> one lakh four thousand units into raw material का रेट है देखिए एटी रुपीज, और रॉ मटेरियल कितना हमारे यहाँ स्टॉक में रहने वाला है, ये है 1 मंथ, एवरेज ऑफ 1 मंथ। तो 1 month is equal to 4 week, 4 divided by 52। इस तरह ये इसका टोटल कितना आएगा देखिए, तो ये आपका आ जाएगा 6,40,000। इसके बाद में आपको करना है वर्क इन प्रोग्रेस। इसमें तीन चीजें आएँगे, एक आएगा रॉ मटेरियल, एक आएगा लेबर और एक आएगा ओवरहेड्स। वैसे वर्क इन प्रोग्रेस का भी कुछ परसेंटेज कंप्लीशन का आपको परसेंटेज देना चाहिए, लेकिन ये प्रॉब्लम में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया। तब हम ये मान के चलना कि रॉ मटेरियल 100% पूरा हो गया, लेबर और ओवरहेड अभी भी 50-50% प्रोसेस में बाकी है, ये समझ के चलना। और वैसे पूरा वर्क इन प्रोग्रेस का ड्यूरेशन क्या है देखिए प्रॉब्लम में, 2 वीक्स। 2 वीक्स के लिए वर्क इन प्रोग्रेस हमारे यहाँ है। तो 1,04,000, मटेरियल का रेट 80 रुपीज, into two by fifty two. देखिए इसका क्या वैल्यू आएगा, यह आएगा आपको थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसके बाद में labour one lakh four thousand units, सभी को one lakh four thousand unit से मल्टीप्लाई करना और अपने खुद के रेट से मल्टीप्लाई करना। तो लेबर का रेट देखिए तीस रुपए है इंटू टू वीक, यानी कि टू बाई फिफ्टी टू, क्योंकि साल में बावन हफ्ते रहते हैं, ये याद रखिए। तो one lakh four thousand into thirty, two by fifty two into fifty percent. मैंने कहा था ना रॉ मटेरियल हंड्रेड परसेंट हुआ समझना, लेबर को फिफ्टी परसेंट हुआ समझना, ओवरहेड भी फिफ्टी परसेंट हुआ समझना। तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड। अब overhead one lakh four thousand into इसका रेट देखिए sixty into two by fifty two into fifty percent, तो ये आपका आ जाएगा एक लाख बीस हजार। और इन तीनों का टोटल मिलकर कितना आएगा आपको, इन तीनों का टोटल मिलकर आपको आ जाएगा फाइव लाख। अब आपको करना है debtors one lakh four thousand unit. Debtor का रेट तो प्रॉब्लम में रहेगा नहीं, क्योंकि उसे टोटल कॉस्ट पे निकाला जाता है। तो टोटल कॉस्ट देखिए वन सेवेंटी इंटू ये कितना हमारे यहाँ रहने वाला है, मतलब हमने कितना ड्यूरेशन दिया है डेटर्स को। तो credit allowed to customer is two months, two months दो महीने, यानी कि eight by fifty two, eight by fifty two, एक महीना is equal to four week, दो महीने is equal to eight week, तो eight by fifty two into three by four. अच्छा, ये थ्री बाई फोर का क्या मतलब है? जैसे कि प्रॉब्लम में कहा गया था one fourth stock is sold against cash, यानी कि एक चौथाई माल नगद बेचा गया है, तो उधार कितना हुआ? थ्री फोर। तो डेटर यानी कि कौन? वो शख्स जिसने हमसे उधार माल खरीदा। तो डेटर का कैलकुलेशन थ्री बाई फोर पे किया जाएगा, उधारी पे। तो ये देखिए आपको पूरा आ जाएगा आपको Twenty lakh forty thousand, twenty lakh forty thousand आएगा ये। डेटर के बाद में करने वाले हैं हम finish stock. Finished stock one lakh four thousand into, इसको भी टोटल पे ही करना 170 इंटू ये कितने वीक्स के लिए है हमारे यहाँ, finish stock in average for 1 month यानी कि फोर बाई फिफ्टी टू। तो ये आपको आ जाएगा, इसका टोटल आपको आ जाएगा थर्टीन लाख सिक्सटी थाउजेंड, राइट। तो ये अब तक का हिसाब देखिए, ग्रॉस वर्किंग कैपिटल, इस पूरा, इस इनका पूरा टोटल देखिए आपको आएगा forty five lakh sixty five thousand, forty five lakh sixty five thousand. इसके बाद में आपको लेस करना है करंट लाइबिलिटीज। ये सब करंट एसेट्स थे, सॉरी करंट लाइबिलिटी आप अभी आपको लिखना है। अब करंट लाइबिलिटी में सबसे पहले हम लिखेंगे क्रेडिटर्स यानी कि सप्लायर्स। तो वन लाख फोर थाउजेंड, इसे रॉ मटेरियल का रेट लगाना, रॉ मटेरियल का रेट है एटी रुपीज इंटू सप्लायर का देखिए ड्यूरेशन हमारे यहाँ कितना होने वाला है, सप्लायर इज 1 मंथ, तो फोर बाई फिफ्टी टू, तो इसका आंसर हमें आएगा सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड। इसके बाद में outstanding, outstanding wages, outstanding overhead, इनके बारे में देखिए ड्यूरेशन क्या दिया है इसने। Lag in payment of wages one and half week, lag in payment of overhead expenses is 1 month. अच्छी बात है। तो पहले करेंगे आउटस्टैंडिंग वेजेस 1,04,000, इसका रेट है थर्टी रुपीज, वन पॉइंट फाइव डेढ़ हफ्ता बाई फिफ्टी टू साल में बावन हफ्ते, तो ये आपको आ जाएगा 90,000। इसके बाद में outstanding overheads one lakh four thousand into sixty into ये है कितना 1 मंथ यानी कि फोर बाई फिफ्टी टू, तो ये आपको आ जाएगा फोर लाख एटी थाउजेंड।
और इन तीनों का टोटल आपको आने वाला है ट्वेल्व लाख टेन थाउजेंड। अब ये लेस करने पर आपको आ जाएगा thirty five, thirty three lakh fifty five thousand. तो इस तरीके से यह है आपका नेट वर्किंग कैपिटल। तो इस तरीके से नेट वर्किंग कैपिटल का प्रॉब्लम सॉल्व किया जाता है। आसान काम है। वर्किंग कैपिटल का मायने होता current asset minus current liability. Current asset लिखना, करंट लायबिलिटी माइनस कर लेना, प्रॉब्लम में देखना कि कितने यूनिट्स के ऊपर बेस्ड है प्रॉब्लम और बारी-बारी करके उसके रेट से मल्टीप्लाई कर लेना और ड्यूरेशन देखना, उसको अप्लाई कर लेना। खास करके ये point work in progress, work in progress का कुछ एक कंप्लीशन परसेंटेज देगा वो। मान लीजिए 70% दिया तो रॉ मटेरियल, लेबर, ओवरहेड तीनों पे 70, 70, 70% अप्लाई करना। ये प्रॉब्लम में कुछ भी नहीं बोला था, तो हम एज्यूम करे थे कि रॉ मटेरियल 100% हो चुका है, लेबर और ओवरहेड 50-50 हुआ है। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व किया जाता है। और आखिरी में चाहे तो आप वो मेंशन भी कर सकते कि ओवर मटेरियल को हमने 100% लिया वर्क इन प्रोग्रेस में, लेबर और ओवरहेड को 50-50% लिया।